निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर चुका है, यहाँ से अब मार्केट रैली होगा या करेक्शन आएगा। अगर मार्केट यहाँ से रैली आता है, अगर ठीक स्टॉक्स में ठीक जगह पे आप बाय कर लोगे तो अच्छा खासा गेन आप भी कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको तीन स्टॉक्स बताने वाला हूँ जो अभी सपोर्ट के पास है या ब्रेकआउट देने वाले हैं। नेक्स्ट वीक में आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, तो चलो देखते हैं। नेक्स्ट वीक में जो स्टॉक्स ब्रेकआउट देंगे उसके ऊपर बात करने से पहले लास्ट वीक में जो स्टॉक्स के ऊपर एनालिसिस किए थे उसका क्या हुआ एक बार बात कर लेते हैं। उसमें से दो स्टॉक्स था जहाँ पे ब्रेकआउट नहीं हुए, ना ही क्लोजिंग हुए, तो उसमें हमारा ट्रेड ही नहीं बना। लेकिन दो स्टॉक्स में ऐसा था, एक था उसमें मैराथन जहाँ पे हम लोग आराम से एंट्री बनाए, मार्केट उसके बाद डाउन हुआ था, आपको पता होगा मार्केट डाउन हुआ, लेकिन हमारा स्टॉक स्टिल इंटैक्ट रहा, कंसोलिडेट होते रहा, अब अभी तक सात परसेंट छः परसेंट के गेन में, जो कि हो सकता है कि हमारा टारगेट जो ये तक रहे इसके ऊपर भी मार्केट कंटिन्यू अगर रैली होता है तो मार्केट इसके ऊपर भी कंटिन्यू जाएगा। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, स्टॉप लॉस को थोड़ा कम कर सकते हैं या स्टॉप लॉस को अपना कॉस्ट टू कॉस्ट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा स्टॉक था जीएनएफसी, जहां पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, दो परसेंट ऊपर गया, फिर उसके बाद हम लोग जो स्टॉप सपोर्ट के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखे थे उसके नीचे आ गया, तो हम लोग यहाँ पे एग्जिट कर दिए, ठीक है। अब बात करेंगे नेक्स्ट वीक में जो स्टॉक्स में अच्छा मोमेंटम आएगा। पहला स्टॉक है हमारा जाइडस वेलनेस। यहाँ पे देखोगे मार्केट में कंटिन्यूस कंसोलिडेट होते आ रहा है, ठीक है, और कंसोलिडेशन में एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न है ये, और बार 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 एक ही जगह को सपोर्ट ले रहा है। हमारा ई एम ए फोर्टी फोर पे भी ये सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अब हम लोग ट्रेड कब प्लान करेंगे, अब थोड़ा सा हड़बड़ी नहीं करके वेट करते हैं। ये जब क्लोजिंग देगा, इसके ऊपर हाई ब्रेक करेगा और यहाँ पे जब रीटेस्ट होगा तब हम लोग ट्रेड अपना प्लान करेंगे। अगर डायरेक्ट एंट्री करने का प्लान करोगे तो फुल क्वांटिटी ऐड मत करना, कुछ क्वांटिटी ऐड करो क्योंकि फिर से बाउंस बैक कर सकता है, रीटेस्ट करेगा तो हम अपना ट्रेड प्लान करेंगे, ठीक है। सेकंड स्टॉक है हमारा रोसेल इंडिया। यहाँ पे देखोगे बहुत अच्छा पैटर्न के अंदर है, फ्लैग एंड पोल पैटर्न जो कि मेरा फेवरेट पैटर्न है। यहाँ पे देखोगे कंटिन्यूसली, देखो वॉल्यूम देख रहे हो ना, डेड है, मोमेंटम नहीं है, वॉल्यूम डेड है, सबसे बेस्ट चीज़ है ये, ठीक है। यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट बनते आ रहा है और इस जगह पे हो सकता है कि फिर से बाउंस बैक करके आए, यहाँ सपोर्ट लेके जाए, या यहीं से स्पीड अगर मैं अगर ब्रेकआउट करता है तो मैं एंट्री नहीं करूँगा, मैं वेट करूँगा कि यहाँ पे थोड़ा बहुत डोजी वगैरह कैंडल बने, ब्रेकआउट करे तो एंट्री करूँगा। अगर सीधा ब्रेक होता है तो मैं वेट करूँगा कि फिर से एक बार रिटेस्ट हो जाए। देखो रिटेस्ट कहाँ होगा, देखो ये भी एक रेजिस्टेंस बन रहा है कि नहीं, इधर भी एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर ब्रेकआउट करता है तो मार्केट सडनली नीचे आ जाएगा, तो ब्रेकआउट करने दो, फिर से एक बार रिटेस्ट होगा, देन बाउंस बैक करेगा तो हम अपना ट्रेड प्लान करेंगे, ठीक है। और स्टॉक है रामकी इंफ्रा, और ये देखोगे ये हमारा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है। यहाँ पे सडन अगर देखो कल अगर शुरू होते के साथ ब्रेकआउट करे प्लीज एंट्री मत करना, वो क्या करेगा, ये जो रेजिस्टेंस लेवल है ना उसको टच करके घूम जाएगा, तो वेट करो, एक ब्रेक करता है फिर से रीटेस्ट करने दो तब एंट्री करना। देखो मैं हमेशा बोलता हूँ रीटेस्ट से अच्छा कोई एंट्री नहीं है। अगर रीटेस्ट के लिए वेट करके एंट्री करोगे स्टॉक्स में अच्छा मोमेंटम कैप्चर करोगे। एक प्रॉपर रीटेस्ट का आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। एक स्टॉक था प्रिज्म जॉनसन, मेरे स्टूडेंट लोग लिए हुए थे, मैं रील्स पे एंड शॉर्ट्स पे अपलोड किया, देखना कितना अच्छा खासा वो लोग गेन किए थे, ठीक है। एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन था, उसको ब्रेक किया मार्केट, प्रॉपर रीटेस्ट किया, हाई को ब्रेक किया, बूम, ठीक है। तो ये रीटेस्ट का वैल्यू होता है। अगर प्रॉपर रीटेस्ट पे एंट्री करोगे तो आपको ज़्यादा दिन होल्ड भी नहीं करना पड़ेगा, अच्छा खासा मोमेंटम भी आपको देखने मिलेंगे। तो इसीलिए ब्रेकआउट्स पे एंट्री मत करो, अगर करते हो छोटा क्वांटिटी ऐड करो और स्टॉप लॉस आपको पता ही है इसके नीचे रख सकते हो। रीटेस्ट करेगा तो हम लोग अच्छे से यहाँ पे एंट्री प्लान करेंगे। और एक बोनस स्टॉक शेयर करता हूँ जो कि हमारा सुदर्शन केमिकल। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये यहाँ पे कोई पैटर्न फॉर्मेशन नहीं हो रहा, प्राइस एक्शन कुछ फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन ये जब भी हमारा ई एम ए फोर्टी फोर पे आता है कहीं ना कहीं मोमेंटम मिलता है, फोर्टी फोर में आता है मोमेंटम मिलता है, फोर्टी फोर पे आता है मोमेंटम मिलता है। अब वो अगेन वो फोर्टी फोर के पास आया है, जो ई एम ए फोर्टी फोर है वहाँ पे एक अभी आके सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अगर इस हाई को ब्रेक करता है या इस हाई को ब्रेक करता है तो हम लोग अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस बस इस ई एम ए फोर्टी फोर के नीचे, लेकिन याद रहे ये कोई पैटर्न नहीं है तो ज़्यादा क्वांटिटी इसमें ऐड मत करना, कम क्वांटिटी हाफ क्वांटिटी इसमें ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ को ध्यान में रखना, ओके। चलो यही था गाइस हम लोग का चार स्टॉक जो नेक्स्ट वीक में अच्छा मोमेंटम देंगे। याद रहे गाइस Disclaimer, ये कोई स्टॉक्स एडवाइजरी नहीं है, ना ही कोई कॉल tips है, ये मेरा एनालिसिस है, बस अपना एनालिसिस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहीं पे वीडियो को आज एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।